अगर आप एक graphic designer हैं या फिर बनना चाहते हैं तो ये वेबसाइट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। इसकी मदद से आप अपना कीमती वक्त बचा भी सकते हैं और पैसा कमा भी सकते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं तनवीर अहमद और आप देख रहे हैं ये मेरा चैनल tr bahadurpur. चलिए आज की इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं 10 ऐसी बेस्ट वेबसाइट के बारे में जिसकी मदद से आप अपने graphic design को काफ़ी इजी बना सकते हैं और वहाँ से इंस्पायरेशन ले सकते हैं और रिसोर्सेज भी आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहली वेबसाइट है फ्रीपिक डॉट कॉम। आप में से बहुत सारे लोगों को पता होगा। यहाँ पे आपको हर किस्म के डिज़ाइन मिल जाते हैं और इनको आप फ्री में भी डाउनलोड कर सकते हैं और कुछ डिज़ाइन होती है जो कि पेड होती है। तो अगर आपको कोई भी डिज़ाइन करना है, कोई भी बैनर या पोस्टर बनाना है तो उससे रिलेटेड जो भी चीज़ आपको चाहिए आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे बैनर लिखेंगे और सर्च कर देंगे तो बैनर से रिलेटेड काफ़ी डिज़ाइन यहाँ पर आ जाएंगे। अगर उसमें से कुछ फ्री आपको दिखता है तो आप चाहें तो उसे डाउनलोड कर सकते हैं या फिर उससे एक आइडिया ले सकते हैं कि किस तरीके का बैनर डिज़ाइन आप करेंगे तो आपका बैनर ज़्यादा खूबसूरत लगेगा, यानी आपका थिंकिंग का जो प्रोसेस होगा वो थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। और बहुत सारे डिज़ाइन यहाँ पे आपको दिखेंगे तो उससे एक आइडिया भी लग जाएगा कि आपका जो बैनर आप बना रहे हैं उसमें कौन सा शेप और कौन सा डिज़ाइन ज़्यादा बेहतर लगेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर जितने भी आ रहे हैं ये सारे फ्री हैं, आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करके सिर्फ अपना इमेज और जो टेक्स्ट है उस, उसको चेंज करके भी आप कस्टमर को दे सकते हैं। इसके बाद दूसरे नंबर पर जो वेबसाइट है उसका नाम है वेकटीजी डॉट कॉम। यहाँ पे भी आपको बहुत सारे डिज़ाइन मिल जाएंगे, जैसे कि फ्री पिक पे मिलते हैं बिल्कुल उसी तरीके से। यहाँ पे भी आपको जो चाहिए आप सर्च करेंगे और उसे देख के आइडिया लेंगे और चाहें तो उसे फ्री में डाउनलोड भी कर सकते हैं। इस पर भी फ्री और पेड दोनों डिज़ाइनें मौजूद हैं। फिर उसके बाद जो वेबसाइट है उसका नाम है P N G tree dot com. ये एक पी एन जी वाली वेबसाइट है। यहाँ पे आपको बहुत सारे पी एन जी इमेज मिलते हैं, लेकिन यहाँ से आप सिर्फ और सिर्फ एक ही डिज़ाइन पी एन जी में फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी के लिए आपको इसका सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। तो कोई ज़रूरत नहीं है आपको सब्सक्रिप्शन लेने की। आप यहाँ पे चाहें तो देख सकते हैं और देख के एक आइडिया लगा सकते हैं कि किस तरीके का यहाँ आपको पी एन जी चाहिए और उसको पी एन जी में डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर लेना चाहें तो इसका सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं, काफ़ी सस्ता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे अस्सी परसेंट ऑफ चल रहा है। तो इस तरीके से आप इस वेबसाइट से भी हेल्प ले सकते हैं। और उसके बाद आपके सामने जो वेबसाइट है उसका नाम है trbahadurpur डॉट कॉम। इस पे आपको बने बनाए टेम्पलेट, बैनर, फ्लेक्स बोर्ड और बहुत सारी चीज़ें, वेडिंग कार्ड वगैरह मिल जाएंगी।
इसमें भी कुछ फ्री हैं और कुछ पेड हैं, तो आप इनको डाउनलोड करके अपने काम को और ज़्यादा इजी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको हिंदी वगैरह का डिज़ाइन बहुत ही आसानी के साथ मिल जाएगा। फिर उसके बाद जो वेबसाइट है उसका नाम है CorelDRAW design dot com. आप यहाँ पे देखेंगे आपको इसमें सारी जो फाइलें मिलेंगी वो CorelDRAW की यानी सी डी आर फाइल मिलेंगी। तो आप इनको डाउनलोड करके और अपने CorelDRAW में बहुत ही आसानी के साथ एडिट कर सकते हैं। इसके बाद जो वेबसाइट है उसका नाम है एक हज़ार एक फॉन्ट्स डॉट कॉम। यहाँ पे आपको बहुत ही आसानी के साथ और बहुत ही बेहतरीन से बेहतरीन फॉन्ट मिल जाएंगे, जिनकी मदद से आप अपनी डिज़ाइन को और भी ज़्यादा खूबसूरत बना सकते हैं। उसके बाद एक वेबसाइट है, इसका नाम है पिक्साबाई डॉट कॉम। इसके बारे में भी आप लोग ज़रूर जानते होंगे। यहाँ पे आपको फ्री में बहुत सारे इमेजेस मिल जाते हैं, जिनकी मदद से आप अपने डिज़ाइन को और खूबसूरत बना सकते हैं। आपको जिस चीज़ का भी इमेज चाहिए आप पिक्साबाई डॉट कॉम पे आइए और यहाँ पे उसका नाम लिख के सर्च कर लीजिए और इमेज को डाउनलोड कर लीजिए। और अगर आपको वो इमेज PNG फाइल में चाहिए तो उसका PNG किस तरीके से बनता है इसका वीडियो मैंने बना दिया है, आप उस वीडियो को देख लीजिए। हमने एक दो नहीं बल्कि सात और उससे भी ज़्यादा वेबसाइट के बारे में आपको बताया है, तो आप इन सारे वेबसाइटों को ज़रूर ट्राई कर लीजिए। फिर उसके बाद यहाँ पे आता है, इस वेबसाइट का नाम है आइडेंटी फॉन्ट डॉट कॉम। ठीक है, अगर आपको कोई फ़ॉन्ट मिला है और आप जानना चाहते हैं कि ये कौन सा फ़ॉन्ट है तो आप उसका इमेज वगैरह खींच के यहाँ पे डाल सकते हैं और आपको पता चल जाएगा कि इस वेब इस फ़ॉन्ट का नाम क्या है। उसके बाद ये जो वेबसाइट है इसका नाम है mockups for free dot com. यहाँ पे आप फ्री में मॉकअप डाउनलोड कर सकते हैं। मॉकअप ये होता है कि जो डिज़ाइन आप बनाए हैं उस डिज़ाइन को दिखाना हो कस्टमर को कि ये कैसा लुक आएगा इसका, आप प्रिंट करने से पहले ही कस्टमर को दिखा सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने किसी पैकेजिंग का डिज़ाइन तैयार किया है तो ये फ़ोटोशॉप का मॉकअप होता है। आप फ़ोटोशॉप में जाइए और अपने डिज़ाइन को वहाँ पे रख के एक बार क्लिक करेंगे तो बिल्कुल पैकेट पे इसी तरीके से वो आ जाएगा और दिखने लगेगा कि आपका फाइनल रिजल्ट क्या होने वाला है। फिर उसके बाद जो वेबसाइट है उसका नाम है take P N G dot com. यहाँ पे आप बहुत सारे P N G images free में डाउनलोड कर सकते हैं। ये भी बिल्कुल पी एन जी ट्री की तरह है, लेकिन पी एन जी ट्री पे आप सिर्फ और सिर्फ एक ही पी एन जी फाइल फ्री में डाउनलोड करेंगे और यहाँ से आप जितनी चाहें पी एन जी फाइल बिल्कुल आसानी के साथ डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आप इन सारी वेबसाइटों को एक बार ज़रूर चेक करेंगे। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें।